हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. Since mains नज़दीक आ रहा है 2023 का, तो डेफिनेटली बहुत सारे कंसर्न्स होंगे उन सभी एस्पिरेंट्स के जो कि इस एग्जाम को प्रिपेयर कर रहे हैं। अगर उन कंसर्न्स में से कुछ बताऊं, सबसे पहला कंसर्न, समय बहुत कम बचा है। डेफिनेटली एक फियर रहता है अंदर से कि यार टाइम निकलता जा रहा है, एग्जाम नज़दीक आ रहा है, हमें कुछ कुछ चीज़ें अभी भी कवर करनी है, तो कहीं ना कहीं ये कंसर्न देखने को मिलता है। उसके अलावा लास्ट मिनट रिवीजन कैसे की जाए, कि इतना सब कुछ जो पढ़ लिया है उसको कैसे रिटेन करें, कैसे उसे रिवाइज करें, क्या कोई पर्टिकुलर अप्रोच है जो कि यहाँ पर फॉलो करनी है। उसके अलावा कहीं ना कहीं एस्पिरेंट्स ये भी उम्मीद रखते हैं कि एग्जाम से पहले शॉर्ट नोट्स प्रिपेयर हो जाएं, ताकि उसे एग्जाम से पहले वो देख लें और उस कंटेंट को, उन पॉइंट्स को वो रिटेन कर सकें। अपार्ट फ्रॉम that, क्या कोई ऐसा वैल्यू एडिशन कंटेंट है जो कि उनके आंसर्स को और बेहतर बना सकता है, इसकी सर्च में भी बहुत सारे एस्पिरेंट्स लगते हैं। अपार्ट फ्रॉम that, data या फिर आपके एग्जाम्पल्स बहुत क्रूशियल रोल प्ले करते हैं आपकी मेंस answer writing में। आप अपना पॉइंट वैलिडेट कर पाते हो इस पर्टिकुलर अप्रोच को फॉलो करते हुए। तो क्या और एग्जाम्पल्स हैं या और डेटा पॉइंट्स हैं जिन्हें वो यूज़ कर सकते हैं। तो इसी अप्रोच को फॉलो करते हुए इन्हीं कंसर्न्स के सॉल्यूशंस निकालने के लिए Sleepy Classes ने यहाँ पर निकाला है Rapid Revision रैंकर्स बैच। तो बेसिक सी अप्रोच यहाँ पर क्या है कि जो हमने प्रीलिम्स में रिजल्ट देखा कि भैया रैंकर अप्रोच को फॉलो करते हुए यहाँ पर Rapid Revision कोर्स प्रीलिम्स के लिए भी निकाला गया था, बहुत सारे एस्पिरेंट्स को इस पर्टिकुलर कोर्स से बेनिफिट मिला था, तो क्यों ना वो अप्रोच मेंस में भी फॉलो की जाए, जिसमें 10 दिन तक लगातार आपके जीएस के सब्जेक्ट्स कवर किए जाएंगे। एंड डेफिनेटली आपका कोर्स शुरू भी यहाँ पर हो चुका है 25 अगस्त से। टॉपिक वाइज रेडीमेड फ्रेमवर्क्स यहाँ पर आपको दिए जा रहे हैं, वैल्यू एडिशन कंटेंट प्रोवाइड किया जा रहा है, एग्जाम्पल्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं, इंपॉर्टेंट डेटा प्रोवाइड किया जा रहा है। एंड कहीं ना कहीं जो एथिक्स और एसे में एक ज़रूरत रहती है ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स खींचने की, उसके लिए मास्टर क्लासेस भी यहाँ पर दी जा रही हैं। तो डेफिनेटली ये कोर्स आपके लिए एक मूल मंत्र यहाँ पर बन सकता है, जिसके चलते आप अपने इस मेंस के अटेम्प्ट को रैंक में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब रही बात Economy की, सिंस मैं Economy पढ़ाता हूँ एंड GS3 का ये इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। GS3 जब हम ओवरऑल बात करते हैं तो कहीं ना कहीं डर रहता है यार बहुत लो स्कोरिंग है, कैसे इसमें स्कोर बढ़ाया जाए, क्योंकि डेफिनेटली बहुत सारे डेटा पॉइंट्स, बहुत सारे पॉइंट्स हमें याद करने पड़ते हैं, एग्जाम में जाके पेन डाउन करने पड़ते हैं, जो कि ईजिली नहीं कर पाते। तो अगर मैं बात करूं कि कैसे आपको लास्ट मिनट पे ये चीज़ें फॉलो करनी है, कैसे आपको लास्ट मिनट पे अपना Economy मॉड्यूल स्ट्रॉन्ग करना है, तो बेसिक सी बात है टॉपिक वाइज फ्रेमवर्क बनाना बहुत ज़रूरी है कि आप टॉपिक बाय टॉपिक ये अप्रोच फॉलो कीजिए। जैसे अनएम्प्लॉयमेंट की बात करें कि इंपॉर्टेंट फैक्ट्स कौन से हैं जो कि आप अपने इंट्रोडक्शन में यूज़ कर सकें, करंट स्टेटस क्या चल रहा है रिसेंट फैक्ट्स में, उनके बारे में पता होना ज़रूरी है, क्या चैलेंजेस सरकार या फिर बाकी स्टेक होल्डर्स फेस कर रहे हैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, क्या इसके इनिशिएटिव्स हैं जो कि सरकार द्वारा या बाकी स्टेक होल्डर्स द्वारा यहाँ पर लॉन्च किए गए हैं, या फिर क्या इन दी एंड वे फॉरवर्ड यहाँ पर रहेगा, क्या सजेशंस हैं, क्या मेजर्स हैं जो कि यहाँ लिए जा सकते हैं इस समस्या को सॉल्व करने के लिए। तो ऐसी अप्रोच आप अपने एंड पे भी फॉलो कर सकते हैं कि टॉपिक वाइज ये 5 पैरामीटर्स हर एक टॉपिक के तैयार रखिए, ताकि जब भी आपको आंसर मिले with respect to the demand of the question आप इन पॉइंट्स को यूज कर सकें और बेहतर से बेहतर वहां पर नंबर ला सकें। तो वही अप्रोच जो आपका रैपिड रिवीजन रैंकर बैच है उसमें हम Economy मॉड्यूल में भी फॉलो करेंगे। बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनकी इसी अप्रोच में हम एक रिवीजन करने की कोशिश करेंगे, वैल्यू एडिशन कंटेंट आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे, ताकि इस लास्ट मिनट पे एक आपको अच्छा कंटेंट देते हुए, एक अच्छा सोल्यूशन यहाँ पर देते हुए आपकी मेंस की प्रिपरेशन को और बेहतर बनाया जा सके। तो डेफिनेटली एनरोल कीजिए इस कोर्स में एंड इंश्योर कीजिए कि जो आपका मेंस का अटेम्प्ट है ये रैंक में कन्वर्ट हो। So that will be all, all the very best, have a good preparation.